शिक्षा नगरी Kota में कोरोना संक्रमण का खतरा बढ़ता जा रहा है। यहां आज 6 नए कोरोना पॉजिटिव मरीज सामने आए हैं। इनमें से 2 मरीज चिकित्सा विभाग से ताल्लुक रखते हैं। इन सभी कोरोना पॉजिटिव मरीजों की पुष्टि मेडिकल कॉलेज के प्राचार्य डॉक्टर विजय सरदाना ने की है। जानकारी के मुताबिक अभी तक Kota में 114 कोरोना पॉजिटिव मरीज सामने आ चुके हैं, जिसके चलते भीमगंज मंडी और अनंतपुरा समेत कई इलाकों में विशेष सतर्कता बरती जा रही है। चलिए इसी खबर पर हमारे संवाददाता राजेंद्र भारद्वाज फोन लाइन पर जुड़ चुके हैं। राजेंद्र, अगर बात करें तो हमने देखा कि किस तरीके से जो बच्चे हैं उन्हें मध्य प्रदेश भेजा जा रहा है, उनके लिए समुचित व्यवस्था भी वहां पर की जा रही है, प्रॉपर तरीके से वहां पर सैनिटाइजर किया जा रहा है बसों को। लेकिन सबसे चिंता की बात Kota की बात करें तो लगातार यहां पर संक्रमित मरीजों की संख्या है वो बढ़ती जा रही है।
बिल्कुल अमित, यहाँ पर लगातार अगर Kota की बात करें तो Kota में लगातार जो कोरोना पॉजिटिव मरीज है उनकी तादाद लगातार बढ़ती जा रही है। पहले की बात करें तो यहाँ पर पहले 4 थाना क्षेत्र थे जहाँ पर कोरोना पॉजिटिव मरीज आ रहे थे, मगर कल जिस तरह से पुष्टि हुई और एक Kota का एक मकबरा थाने में जो हेड कांस्टेबल तैनात था वो कोरोना पॉजिटिव होने के बाद में जो दादाबाड़ी थाना इलाका है वहां भी इस तरह की स्थिति बन गई। उसके बाद में शिवपुरा इलाके को पूरे को सीज किया गया और पुलिस प्रशासन की टीम भेजी गई। दूसरा चेहरा अनंतपुरा थाने का सामने आया। अनंतपुरा थाने में भी जो महा कर्फ्यू के लायक जैसे हालात बन गए और लगातार वहां पर टीमें गश्त कर रही है। अगर बात की जाए तो यहाँ पर जो लगातार जो अलग अलग थाना क्षेत्रों में जिस तरह से कोरोना के पॉजिटिव मरीज सामने आ रहे हैं, इससे प्रशासन की दिक्कत लगातार बढ़ती जा रही है।
जी
साथ में बात यह करें कि Kota को शिक्षा नगरी के नाम से जाना जाता है, तो शिक्षा नगरी में यहाँ पर पूरे प्रदेश भर से जो बच्चे पढ़ने आते हैं वो यहाँ पर लॉकडाउन की स्थिति के बाद में यहाँ पर फंस गए थे। पहले यूपी सरकार ने व्यवस्था की, यूपी सरकार ने 300 करीबन बसें भेजी और जिससे यूपी के छात्र और जो उनके साथ परिजन और अभिभावक रह रहे थे उनको यूपी बुलाया गया। उसके बाद में मध्य प्रदेश सरकार ने एक बीड़ा उठाया है। मध्य प्रदेश सरकार ने आज 100 से अधिक बसें मंगाई और 100 से अधिक बसें मंगाने के बाद में मध्य प्रदेश सरकार का भी पूरा अमली जामा उनके साथ आया है।
बिल्कुल राजेंद्र,
साथ में डॉक्टरों की टीम है, पुलिस।
यूपी सरकार की तरफ से यहाँ पर बच्चों को ले जाया गया था, अब मध्य प्रदेश सरकार की तरफ से बच्चों को ले जाया जा रहा है, और भी जो स्टेट है वो भी क्या सामने आए हैं, अभी तक इस बारे में कोई जानकारी मिल पाई है?
बिल्कुल अमित, ये आपका सवाल बहुत लाजमी है क्योंकि यहाँ पर पूरे प्रदेश से बच्चे पढ़ने आते हैं तो सभी सरकारों से कांटेक्ट किया जा रहा है। राजस्थान के जो मुख्यमंत्री Ashok Gaholt, उन्होंने साफ तौर पर एक बयान जारी किया था। उस बयान में साफ तौर पर उन्होंने कहा था कि जो भी सरकार अगर अपने बच्चों को यहाँ से ले जाना चाहती है तो हम समुचित व्यवस्था यहाँ पर करेंगे। तो उस व्यवस्था को देखते हुए लगातार Kota का जिला प्रशासन की बात की जाए, चाहे राजस्थान के जिला प्रशासन की बात की जाए, वहां पर सारा एहतियात के तौर पर बच्चों को अपने गृह जिले में भेजने की तैयारी की जा रही है। Kota एक शिक्षा नगरी है और एक बड़ा व्यापार यहाँ से ही सम्मिलित है, तो कहीं ना कहीं अमित ये एक बड़ा दृष्टिकोण है और सरकार का भी एक संयमपूर्ण रवैया है कि कहीं ना कहीं उन छात्रों को अपने परिवारों के पास भेजा जाए, जिससे कम से भी कम Kota की छवि और राजस्थान की छवि खराब ना हो। जी अमित।
जी चलिए, इस तमाम जानकारी के लिए शुक्रिया आपका राजेंद्र।